Hi guys, welcome to my channel. आज के वीडियो में मैं आपसे शेयर करने वाली हूँ कि मैं अपना makeup किस तरीके से रिमूव करती हूँ और makeup को रिमूव करने के बाद क्या क्या skin care routine है जो मैं फॉलो करती हूँ। मैं जो भी प्रोडक्ट इस वीडियो में यूज़ करूँगी सभी का लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, सो एक बार ज़रूर चेक कर लेना। और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो इस वीडियो को लाइक कर देना। ऐसे और भी फैशन एंड ब्यूटी वीडियोस देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। So without any further delay let's move on the video.
तो सबसे पहले आपको आईलैशेस को निकालना है। अगर आपने आईलैशेस वियर कर रखी है तो उसके बाद ही makeup रिमूव करें। फिर makeup रिमूव करने के लिए मैं यूज़ करूँगी कोकोनट ऑयल का। ये 100% प्योर है और ये है पैराशूट से। तो मैं इसे थोड़ा सा कॉटन पे लूँगी और अपने फिंगर की हेल्प से इसे पूरी कॉटन पे स्प्रेड कर दूँगी। Then मैं इस तरीके से makeup रिमूव करूँगी। यस गाइस, कोकोनट ऑयल से makeup बहुत ही ईजिली रिमूव हो जाता है। आपको कोई भी makeup remover की ज़रूरत नहीं है makeup को रिमूव करने के लिए। अब यहाँ पे कुछ लोग बोलेंगे कि कोकोनट ऑयल कॉमेडोजेनिक होता है, इससे एक्ने ब्रेकआउट्स की प्रॉब्लम हो जाती है। बट मैं बचपन से अपने फेस पे कोकोनट ऑयल यूज़ करती हुई आई हूँ, इवन अपनी बॉडी पे भी, और मुझे कभी कोई ऐसी प्रॉब्लम नहीं हुई है। मेरे लिए और उल्टा बेनिफिशियल है ये बहुत। तो अगर आपके साथ भी है तो आपको makeup remover में इन्वेस्ट करने की कोई ज़रूरत नहीं है। As you can see guys, ये ईजिली makeup को रिमूव कर देता है। ये बेस makeup ही नहीं, आपका आई मेकअप भी ईजिली रिमूव कर देगा। आप देख सकते हो, चाहे आपका आई मेकअप हो या फिर आपकी कोई भी नॉन ट्रांसफ़र प्रूफ लिपस्टिक हो, ईजिली रिमूव हो जाएगी इससे। सो यहाँ पे आप देख सकते हो मेरा makeup इससे ईजिली रिमूव हो गया है। अब मैं करूँगी फेस वॉश, और फेस वॉश के लिए मैं यूज़ करूँगी Clovia Botaniqa का एंटी एक्ने फेस वॉश। इसमें lemon एंड विटामिन ई है और ये स्पेशली एक्ने स्किन वालों के लिए है। इसका जो टेक्सचर है वो बहुत ही लाइट वेट है और बहुत ही ट्रांसपेरेंट फेस वॉश है ये। तो इस फेस वॉश की हेल्प से मैं अपने फेस को वॉश करूँगी। इस फेस वॉश में बहुत ही अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट है और अगर आपकी स्किन भी एक्ने प्रो है लाइक मी या फिर बहुत सेंसिटिव स्किन है और आप कोई एक अच्छा फेस वॉश ढूंढ रहे हो तो आप ये वाला फेस वॉश ट्राई कर सकते हो। फेस वॉश से क्या होगा कि मैंने जो भी कोकोनट ऑयल यूज़ किया था तो जो भी एक्स्ट्रा कोकोनट ऑयल होगा मेरे फेस पे वो रिमूव हो जाएगा और थोड़ा बहुत जो भी makeup बचा होगा, क्योंकि makeup remover से भी पूरा makeup नहीं निकलता है, तो वो भी रिमूव हो जाएगा। तो यहाँ पर मैंने फेस वॉश कर लिया है। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी Clovia Botaniqa का एंटी एक्ने फेस मास्क। इसमें है मुल्तानी मिट्टी और भी बहुत सारे विटामिन है, vitamin C, E, B5, B2। और जब मैंने इस फेस मास्क को ट्राई किया तो मुझे बिल्कुल ऐसा लग रहा था कि जैसे मैं मुल्तानी मिट्टी लगा रही हूँ। इसके अलावा इसमें और भी बहुत सारे विटामिन है और ये फेस मास्क लगाने के बाद बहुत ही ठंडा ठंडा लगता है, स्किन बहुत ही रिफ्रेश लगती है। बहुत ही अच्छा लगा मुझे फेस मास्क। जैसे अगर आपके पास टाइम नहीं होता कि आप घर पे कोई होममेड फेस मास्क बनाओ तो आप ये वाला फेस मास्क ट्राई कर सकते हो। इसमें बहुत ही अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट है, बहुत ही अच्छे अच्छे विटामिन है और ये फेस मास्क बजट फ्रेंडली भी है। और अगर आपकी स्किन भी मेरे जैसी है, like acne free, like acne prone skin, तो आप इस तरीके से ये वाला skin care routine फॉलो कर सकती हो। सारे मैं जो भी प्रोडक्ट यूज़ करूँगी सभी का लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी। आप जब भी फेस मास्क लगाओ हमेशा इसको नीचे से ऊपर की तरफ लगाओ, कभी भी ऊपर से नीचे की तरफ मत लगाओ कि ये फेस मास्क जो होता है ये हमारी स्किन को टाइटन भी करता है। इसके साथ साथ हमारी स्किन में जो भी इम्प्योरिटीज़ वगैरह होती है तो उसे निकाल भी देता है। मैं नहीं चाहती कि थोड़ा बहुत भी makeup मेरे फेस पे बचे, इसलिए मैं फेस वॉश करने के बाद भी फेस मास्क लगाती हूँ। इससे बहुत सारे बेनिफिट्स होते हैं। तो मैं इसे 10 से 15 मिनट तक अपने फेस पे रखूँगी ताकि ये अच्छे से सूख जाए। तब तक आपको बिल्कुल भी बोलना नहीं है। सो यहाँ पे 10-15 मिनट हो चुके हैं और आप देखो मैं आपको दिखाती हूँ मेरा फेस मास्क जो है वो बिल्कुल सूख गया है। अब आपको इसे निकालना कैसे है, इसे निकालने के लिए थोड़ा सा पानी अपने मुंह पे स्प्रे करें। आपको इस तरीके से स्प्रे करने की कोई ज़रूरत नहीं है, आप गीला भी कर सकते हैं और एक गीले कपड़े की हेल्प से निकाल लें, या फिर आप इस जगह पे अपने फेस को वॉश भी कर सकते हैं। इससे आपका फेस मास्क ईजिली निकल जाएगा। यहाँ पे देखो मेरी स्किन कितनी क्लीन एंड क्लियर लग रही है और बहुत ही हेल्दी स्किन भी लग रही है। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी Clovia Botaniqa का एंटी एक्ने face serum. इसमें बहुत अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट है जैसे tea tree oil, niacinamide, salicylic acid और एलोवेरा। और ये जो रेंज है ये सारे हार्मफुल केमिकल से भी मतलब इसमें नहीं है, इसमें पैराबिन नहीं है, सल्फेट नहीं है, बहुत अच्छे अच्छे इंग्रेडिएंट है और हार्मफुल केमिकल इसमें बिल्कुल भी नहीं है। बहुत ही लाइट वेट सीरम है ये। आप देखो मेरे को थोड़ा बहुत एक्ने वगैरह की प्रॉब्लम है और मुझे फेस पे हल्के से स्कार्स भी है, तो मैं ये वाला सीरम यूज़ करती हूँ। इसमें क्या है, इसमें नियासिनामाइड है जो डार्क स्पॉट होते हैं एक्ने के उनको रिड्यूस करता है, और सैलिसाइक्लिक एसिड है ये पिंपल्स को बहुत कम कर देता है और पिंपल्स होने वाले जो भी बैक्टीरिया होते हैं उन्हें किल कर देता है। तो अगर आपको इस रेंज को ट्राई करना हो तो मैंने लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दी है, आप एक बार ट्राई कर सकते हो। यहाँ पे मैं 2-3 मिनट वेट करूँगी ये सीरम अप्लाई करने के बाद, तब तक मेरे ये जो सीरम है ये मेरी स्किन में अच्छे से अब्जॉर्ब हो गया है। नेक्स्ट मैं यूज़ करूँगी रेरो नेचुरल केयर सनस्क्रीन मिस्ट का। इसमें SPF 30 present है। ये मुझे बहुत ही अच्छा लगा क्योंकि ये मेरे लिए 2 in 1 work करता है और ये बहुत ही लाइट वेट है। तो ये सनस्क्रीन है बट ये बिल्कुल भी वाइट कास्ट नहीं छोड़ती है और फेस को अच्छे से मॉइस्चराइज कर देती है। बहुत ही लाइट वेट मॉइस्चराइज़र है ये। तो मैं इसे अपने फेस पे अप्लाई कर लूँगी। ये हमारी लास्ट स्टेप है skin care की। सीरम लगाने के बाद मैंने इसे अप्लाई किया है और आप देखो इसने मेरे फेस पे बिल्कुल भी वाइट कास्ट नहीं छोड़ा है। अच्छे से मेरी स्किन को भी मॉइस्चराइज कर देता है और एज ए सनस्क्रीन की तरह भी वर्क कर देता है। सो यहाँ पे मेरा skin care routine कंप्लीट होता है।
That's all about today's video. सारे प्रोडक्ट का लिंक मैंने आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया है, सो एक बार ज़रूर चेक कर लेना। और अगर आप Clovia Botaniqa के प्रोडक्ट परचेस करोगे तो उस पर ये वाला Coupon code अप्लाई करना। इसको अप्लाई करने से अगर आप 699 की शॉपिंग करोगे तो आपको 200 रुपीज़ का ऑफ मिलेगा। सो ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इस वीडियो को लाइक कर देना, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर देना। मैं मिलती हूँ आपसे अगले वीडियो में, तब तक के लिए take care and bye guys.